हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग सेफ होंगे अपने अपने घरों में और मज़े में होंगे। आज का टॉपिक है हमारा मेजरमेंट। Part A हमने पिछली वीडियो में किया है, आज हम Part B कर रहे हैं कन्वर्ट करना। फर्स्टली कल हमने पढ़ा था kilo hecto deca deci centi millimetre. इधर लीटर, ग्राम और मीटर क्या होगी, हमारी बेस वैल्यू होगी। आज हम करेंगे कन्वर्ट करना kilo to hecto. Firstly we start with kilo. Kilo को लिया हमने, किलो की टर्म दे रखी है। देखो किलो से हमें कहाँ जाना है, हेक्टो में। एक ही स्टेप हम नीचे गए हैं ना, वन स्टेप नीचे गए हैं तो मल्टीप्लाई बाय टेन। एक स्टेप नीचे आए हैं तो हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, one kilo equals to ten hecto. Point clear हुआ आपको? एक स्टेप नीचे आए हैं तो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम क्या लिखेंगे, one kilo is equal to में टेन हेक्टो। अब हमें टू किलो को कन्वर्ट करना है, टू किलो को हेक्टो में कन्वर्ट करना है। तो जब हम एक से दो मतलब ज़्यादा नंबर की ओर जाते हैं तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो answer will be twenty hecto. Next हम करेंगे किलो टू डेका। अब हमें किलो को डेका में कन्वर्ट करना है। देखो वन हेक्टो सेकंड डेका, तो हम कितने स्टेप नीचे आए, टू स्टेप आए। तो इन टू स्टेप्स को हमने क्या लिखेंगे, हंड्रेड आ जाएगा ना, टेन और टेन हंड्रेड। टेन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा हंड्रेड। तो हम क्या लिखेंगे, वन किलो इक्वल्स टू में hundred deca. I hope guys आपको ये पॉइंट क्लियर हुआ होगा कि वन किलो में हंड्रेड डेका कैसे आया, हम टू स्टेप्स नीचे गए हैं इसलिए। नेक्स्ट जैसे वन किलो इक्वल टू में हंड्रेड डेका, तो अब हमें फाइव किलो को डेका में कन्वर्ट करना है, तो सेम वही process, hundred multiply five. Hundred multiply five क्यों आया है कि जब एक से ज़्यादा की ओर जाते हैं तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो five hundred deca is my answer. I hope guys आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आगे हम लीटर, डेसी, सेंटी इनका कन्वर्जन लेके आए आएंगे। Please like, share and subscribe.